तो आज के लेक्चर में हम लोग डिस्क्राइब करने वाले हैं पॉपलाशन डैनेमिस के बारे में जो कि आपके एक इसके सिलिबस का ही पार्ट है एक्चुली जो आपके अधर इनिवर्सिटी हैं या फिर एए सिटी का जो स्टेंडर्ड या मोडल सिलिबस है सब्सक्राइब का उसमें मोडल सिक्स तक ही दिया हुआ है जबकि एक इसलिबस में आपके चार जो यूनिट है वह एक्स्ट्राइट के गए हैं फॉन लाइफ साइंस तो एक्चुली जो भी इसके बाद मैं डिसक्स करने वाला हूं जो टॉपिक्स वह आपके लाप साइंस से लेकिन यह आपके सिर्वस का पार्ट है मैं कोई करना कि इसमें चीज़ बाद या लाप सेंस का ही है तो आपको इसको श्रडी करना है ठीक है तो तो अब आवे स्टार्ट करते हैं पॉप्लस अडानमिक्स ठीक है तो बैसिक लिए हम लोग उसके टर्मिलोजी है जो बैसिक चीज़े हैं वह करने वालने हैं इसमें तो पॉप्लेशन इस ग्रूप ऑफ इंडिविजुल आप देशेम स्पीसिज़ डैट ऑक्पपाई स्पेसिफिक एरिया उबर सटन प्रियोड आप ताइम तो एक स्मॉर एरिया या कोई फिक्स एरिया में जितने भी कोई स्पीसिशन है मैं यह कर सक देने अमिकल सेस्टम कैसे हैं मतलव कि उसमें वहां की ओर म Van गण की एंडिल्यम्य को समखता है क्या चैंज जा रहा है इसमें जो हम उपर किया है कि पोबलेशन जो है और टाइम किसा करता है टीक है तो मैंने दो मेंनी लेहर जो हम इसे प्सक्राइब कर सकते हैं मुनिक और तकी क्या आपका average आपका हमेशा रहा थाना है रहा है और क्या करीबिड कर रहा है कि वह सब्सक्राइब करद और क क्लिए तो पॉ conservative अलाजिफ जो किम मुस्ट कहले लुँंग है प्लीधिन है था कुछित इक्री को बोलता है ठीक है तो population ecology में अगर हम लोग study करते हैं कि आपका जो population है वो environment के साथ कैसे relation है मतलब population जो की एक living thing है और environment जो है जो की एक non living thing है तो उसमें आपका matter energy का कैसे transfer हो रहा है वो यह हम लोग study करते है population ecology में तो यह include करता है कि environmental influence की population density पर कैसे impact around environment का distribution पर इसके एक च्रॉक्टर्ट्रट्रपा वारीएशन पर ठीक है पर पॉपलिशन द्यानमिक्स पार्ट आप्पलेशन ecology तो पोप्लेशन एक चुड़ी करते हैं उसमें पॉपलेशन डैनमिक्स एक शोड़ा है क्या रीजन है इस स्टेडिक कर सकते हैं एक्षुली जो होता यह है कि हम लोग किसी सिटी में किसी में कोई भी आपका पॉब्लेक इंफास्ट्राइब करना है हम लोग को जैसे रोड़ वे पाइपलाइन वाटर पाइपलाइन पाइपलाइन या वाटर करेंट है इस तरह कि जो भी रिक्वाइमेंट है तो आपके फूचर परस्पेक्टिव को देखें करते हैं तो उनका पॉप्लेशन कैसे करेगी कितना इंक्रीज करेगी तो हम लोग से इस्टेडिक कर सकते हैं अगले दीवी साल में तीव साल में तो इसके लिए थोड़ा सा मुना इसका इसमार क एकार सकते हैं ठीक है थीक को कgresट बात कर लोटते हैं कि पॉपलेशन ऑब क्रेक्टरिस्टिक्स म्गत्रेग तो इसनत ये पॉपलेशन गहाना कैई कि फोब्रसंड है कि को सबस्क्राइब तो आपका इस चोटे सब्सक्राइब करता है कि आपका साइज और पूपलेस प्रौपलिशन क्या है पूरे सपेस के एक तो आपका एक स्क्राइब कर सकते हैं इंडिविजियल पर यूरिया यह वालूम कितना कितने पेड़ हैं कि नंबर कर सकते हैं जिसे आपकी आधा कि 500 टीक ट्री पर हेक्टियर से फोटे लाइंस पर एरिया है यह फाइब मिलियन डाइटम्स पॉर क्यूबिक मीटर ओफ वाडर मतलब टेक्निक से से और बायोमास डेंसे दिसे मतलब कि कितना उसमें पॉप्पूलेशन है काउंटिंग करते हैं इसमाल कि यह इस्तिमाल के रहता है करते हैं ठीक है तो लैंड अरिया में कितने वेट है किसी ग्रास लेंड का या किसी मतलब च्छेटे-टे बैक्टरी आप्रेज देशनी कितना है तो बैसेकलि हम लोग भूने तो ने टिरेट पर यूट टाइम इस प्रड़ेशन अप नूडिविडिविड इन पॉपलेशन नियू इंडिविडियल का जो बार्थ है उसको हम रिफर करते हैं ने लिटी से मतलए कितना किसे रेट से बर्थ हो रहा है बचों का ठीक तो बर्थ रेट जो है नमबर ऑफ पर से यूटी टाइम पर एभरेश प्रसन देखा रहता है कि एक दिन में या एक साल में कितने लाएख पॉपलेशन पर इंडिविडियल पर कितने नमबर ऑफ बच्टों का बच पड़ थो रहा है ठीक है तो मैक्सिम नमबर ऑफ बर्थ रिप्रॉडों पर करता है विसे कि आपका वहां का पोटेंशल क्या है इसको मिससे भी करते हैं ठीक है तो मैक्सिमम जो है जो अब्जर्ब किया गया है कि तभी करता है जब एकोलोजिकल जैनेटिक कंडिशन हो और एक्च्वल नंबर ऑफ बर्थ जो होता है वह से समय से कम ही होता है ठीक है कि अब अब बात करने लगते हैं तो मॉटलिटी कि कि कितने परसंद यह पर यह टाइम में डेट कर रहा है उसके बोलते हैं मॉटलिटी तो इसको मिनम्म या इस प्टेंशल पर मॉटलिटी से टर्म स सब्सक्राइब करते हैं मतलब कि यह करता है कि मिनम्म थेयरोटिकल लॉस ऑफ इंडिविजल अंडर आइडियल और लिमिटिंग कंडिशन मतलब सब कुछ सही रहेगा जाए बीमारिया नहीं होगी लोग नेशुल डेथ से मरेंगे तो इस केसे में तो कितना पॉट पोटें सब्सक्राइब करता है कि अगर कैसा सिच्वेशन है नेक्स्ट है इकोलोजिकल और रियलाइज मोटलिटी इट्रेफर्स देट ऑफ इंडिविजल ऑफ पोपलेशन अंडर एजिस्टिंग कंडिशन तो यह हम लोग बोल रहा है ते रिससकर रहा है कि यह सिच्वेशन कब है जब आइडिल कंडिशन नहीं है इस केस में क्या एक्ट्रेटी है उसको हम लोग करते हैं तो मैक्सिम मोटलेटी डिपेंड करता है कि मतलब कब यह मतलब किसी इंसक्री बात की जाए तो ठीक है तो मॉटलेशन जो एफेक्ट करता है बहुत साचीजों पर कि आपका जाए इन्वाइमेंट कैसा है इस सब पर करता है कि कि किना आपका मतलब है या नहीं है तो भर्थ या डेथ रेट रेशीयों जो है वह में वाइटल इंडिक्स कर पूंधा आता है कि क्यों को स्टॉडि करने का में किस तरह इंक्रीज कर रही है घट रही है तो बढ़ से को तो यह करता है कि आपका मतलब कैसा है ठिक है फिना यह ग्रेंट करते हैं बॉर्थ हे तोर्षे क्योंकि आता है कि यह बुताराता है कि आपको करते हैं पोबलेशन ग्रोथ की तो ग्रोथ जो है एक तरह सा डाइनमिक फीचर होता है पोबलेशन की फिसीट की पोबलेशन का क्यूंकि यह आपका घ्रता बढ़ता रहता है और उसके बहुत सारे प्रेक्टर डिपेंड करते हैं इसके तो इसके लिए वह समय कुछ करते हैं तो ग्राफ जो है उसमें लोग एक सब्सक्राइब को वाइक सब्सक्राइब को तो दो तरीके से ग्रोथ देखा जाता है किसी भी रीजन का पॉपलेशन का मतलब कोई भी स्पेस में कोई भी जो मतलब पॉपलेट होते हैं तो संसरा चाहें तो सुरुप दिखा जाता है इसमीर सोर्व में पर जाती वहाँ पर हो जाती है तो रहने लाइक सब्सक्राइब फिर दिर जाकर वहां के एरिया नुम्मेट के कोडिंग वह इस्टेबलाइज होने लगते हैं और दिरी दिरी वह सच्ट्राइशन पर आहे लगते हैं तो कि वह लोग बोलते हैं करव मतलब आपका सुरूर में हैं जो है जो होता है लेकिन बाद में वह इस्पीड हो जाता है और बाद में वहां पर सिच्वेस्ट मतलब जो एरिया है वह इतना फेवरेवल है किसी भी एनिमल या किसी भी और लिए कि वहां पर पॉपॉलिशन भड़ता दारा भड़ता दारा मतलब कि डेथ रेज बड़त का या जो रेसियो है वह कॉंस्टेंट रेट से एंक्रीज कर रहा है तो इसको बोलते ह और क्या इसा है उसका पर धृपन करता है कि आपका जो पॉपॉपॉलेशन है उसमें एज का डिर्स करता होगा तो अगर चार्णा में या O है वो डेपेंड करता है कि वहां का situation कैसा है वहां का climate कैसा है situation कैसा ठीक है तो actually जो है अगर पूरे population हम लोग तीन पार्ट में भाइट कर सकते हैं मतलब एक हो गया है growing mature और stable ठीक है और जो बोल सकते हैं एक बार जो old हो चुके है वो तो growing जो है अगर जादा होंगे तो आपके जो है यह इस तरह के आपके एज पिरमिड बनेगी ठीक है मतलब number of growing जो है population जादा है और जहां पर आपका stable हो चुका है population का मतलब कि उसके जो death rate है वो कम है ही और जो बार रिट है वो भी कम है तो इंडिया चाना में यही है कि इंडिया में अभी six fifty million people जो है working group में आते हैं तो कि चाना में जादा है वैसे अभी भी लेकिन 2040 तक हम लोग के हमारे देश में जो है लबक one 70 million जो वर्किंग एचे पीपुल है वो चाहिना से रेस्पेक्ट में बढ़ जाएंगे तो वर्किंग बढ़ जाएंगे तो यह तो हमारे लिए अच्छी बात है लेकिन एक तरह से उनके लिए जो है जो जो की जरूरत है जरू करते हैं जिसका करते हैं ताकि हम लोग नंबर और प्रपोर्शन अप इंडिवीजल हम लोग सो कर सकें एज वाई वह जो में प्रामिट उसमें मेल भीमार के लिए अनुप सेपरेटली बना सकते हैं कि आपका जो है यंगर एज में कितने लोग है में में कितने हैं और आपकी जो लोग्रोफ रेट है तो आपकी जो है प्रामिड है वह आपके जिस्लोप है ज्यादा रोखाई देंगे जो कि यूएस ऐस्ट्रडिया कंड़ा में है जिनकी फ्रूब हो चुकी है मतलब बढ़ नहीं बढ़ यह तो वह लवग आपकी इस तरह से दिखाई देंग करें लोग है उज़्यादा है तो उनके वह यह यह आपके सितार के एस्पीरमेंट देहने को मिल सकते ठीक है तो अब बात करेंगाता है पुबलेस्ट करता है टो पुमेंड करता है बहुत सारे फिक्ट्र करो सकते हैं एक होता है नंटर लोग आ रहे हैं उतना ही लोग जा रहे हैं ठीक है नेक्स साइकलिक आपके जो मतलब की कोई बहुत सरे अपने इंसेक्ट या इनमल्स को देखा होगा कि कि किसी खास सीजन में किसी खास मतलब टाइमिंग में वो ग्रो करते हैं जब उसको पुछी तरह से जो फेवरेवल कंड से जब वह सम्क्राइमिट खतम होता है उनकी भी कंड्रोल आजाती है तो इसको बोलता है साइकलिक करते हैं प्रेडियोस होते हैं चलता रहता है रूपया है नेक्स्ट है एरप्टिव मतलब कि कोई भी एनिमल किसी खास इंवर्मेंट में आता है कि युदिक खास इंवर्म घंशली उसकी पुट्व सींग्रोथ होती है तो इस ते बहुंता बढ़ जाती है पुलसन क्रोथ पुट्वल सन और उसकी वर्म रखती ही इस तरह के फ्लोक्सिर्शन देखने को मिलते हैं। तो हम क्लाइमेट ऐसा है जिसके क्लाइमेट है वो है या नहीं है ठीक है तो यहां पे पर पॉबलेशन कर रहा थे नेक्स्ट लेक्चर में अगले पाट जो है इकोडाइप या फिर पॉबलिशन जैनिक्स के बाद दिस्स करेंगे ठी तेंक यू